Praise the Lord मेरे मसीह भाई you,बाल मेरे मसीह बनी नीदेश मसी आज आपके बीच में बचन को शेयर करनें आया हूं मेरे बहुत आज याम कारे का सटामी जत्सार के बारे में पिताब कर बामेश्विर के अनुग्रह से मेरे बहुत वान अधश्विय हैं मेरे प्रे भाई भाई भैनो आज मैं आपको यही बताऊंगा इस वचन के द्वारे तो दिल थाम कर बैठ रहे हैं प्रभु येश्व मसी के वचन को सुनने के लिए मेरे प्रे भाई भाई भैनो चलिए सुरू करते हैं तो हमारे साथ निकाल लेंगे गलातियों की पुष्ट बने वरन प्रेम से एक दूसरे के दास बनो क्योंकि सारी बिवस्ता इस एक ही बात में बोरी हो जाती है तू अपने परोसी से अपने समान प्रेम रख मेरे प्रे भैनो लेकिन हम लोग क्या करते हैं प्रेम नहीं रखते हैं आज देखिए एक दूसरे को मारा काटी हो रहा ह आज देखिए भाई भाई को जमीन जाजाद के लिए मार रहा है इसमें मुझे आजादी नहीं मिला है शैतान देखिए आपके जीवन में ऐसा काम करता है कि आपको बिमार कर देता है इससे हम आजाद नहीं हुए क्यों कि हम लोग महिश्वर के वचन पे चलना छोड़ दिये है यह इसलिए हम लोग आजाद नहीं है आज भी हम लोग क्या है सायतान का गुलाम बने वह हैं मेरे प्रेव है बहनों यहाँ पर पढ़ेंगे एक बाद फिर से गलासियों के पुष्टक में लिखावा है पाच्वा अध्याय का पहला वचन मसी ने सुतंता के लिए हमें सुतंत्र किया है अता इसी में स्थीर रहो और डात्रिक इसी में स्थीर रहो है ना या लेकि मसी ने क्या किया है हमें सुतंता के लिए सुतंत्र किया और मुझे क्या करना है इसी में स्थीर रहना है यानि कि परमिश्व के वचन को पढ़कर उसके वचन पर चल कर उसी में स शुष्ष कर सके हैं मेरी प्रेवाइब लेकिन हम लोग क्या है आज भी क्या है गुलाम है किसके गुलाम है शैतान के साथान ने हमें क्या कर दिया गुलामी में घेर रखा है में अज आपको इस वच्चन को टॉपिक में बताऊंगा एक बाद फिर से दूसरा कुरूंतियों क बचन लिखाता है दूसरा कुरुंतियों का तीसरा अध्याय का शोलवा बचन में परेंगे मेरे देवावे नो उसमें लिखावा है प्रन्तु जब कभी उसका हिर्दे प्रभु की ओर फिरेगा तब वो परदा उठ जाएगा जब आप परमीश्वर के मतरफ मन फिराईएगा तो क्या होगा परदा हट जाएगा अजब परदा हट जाता है यहाँ पर लिखावार प्रन्तु जब कभी उसका हिर्दे प्रभु की ओर फिरेगा तब वो परदा उठ जाएगा प्रभु तो आत्मा है और जहां कहीं प्रभु का आत्मा है वहां सुत्रभिता है यदि मेरे अपने पापों का पच्चताप करते हैं तो आप क्या करते हैं अपने आपको अंगिकार करते हैं कि प्रभु मुझे यह गलती होगे मुझे माफ कर दो तो क्या होता है जब अपने आपको पर्दा को हटा देते हैं अपने गलती हो का पर्दा जो आपकी सर की उपर और ही बैठ वो परदा को हटा देते हैं तो क्या होते हैं आप स्वतंत्र हो जाते हैं प्रभु येश्य मसी ने आपको स्वतंत्र कर देता है मेरी मसी भाई वेनों आप एक आजाद हो जाते हैं लेकिन ऐसा आप कड़िये आपको बहुत आशिश मिलेगा बहुत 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 जलाद के आजादी दिलांत है इस लिए को रिट करकर देखिए ये बाइवल एक आम बाइवल नहीं एक साधारन बाइवल नहीं है मेरी प्रेवाइब कि इसको तखत के उपर रख दे और सो जाये इसको बढ़िए तो आप आज हादि पाएगे नाएक का एक तीसमा वचन उसमें लिखावाए यदि तुम मेरे वचन में बने रहोंगे तो सच मुच मेरे चीले ठरोगे तो उन सथन तुम सत्य को जानोगे और सत्य तुमें शुर् बने रहोगे तो आप सत्य को जानोगे और सत्य को जानोगे तो सत्य तुम्हें क्या करेगा आप जाती लाएगा जब तक आप सत्य को नहीं जानते मेरे बिले भाई बैनों तब तक आप क्या है आजाती जिस दिन आप परमीश्य के वचन को समझ गए जिस दिन आप परमीश्य जब आप सुतंत्र हो गए तब आप किया आप अंदर से सुतंत्र हो गए लेकिन आप आज आपको इस वचन से पनमिश्वर आपको सुतंत्र करेगा आप लोग बाइबल को रिट किजिए आप बहुत ही आशिश पाएंगे अगर आपको यह ठीक से नहीं समझ में आया हो तो इस टीम से लिचे मैंने एक वेफसाइट का लिंक डाला है जिसमें कि आप वहां पर लिखा हुआ है विस्तार रोग से आप वहां पर समझ भी सकते हैं कि सोतंत्रता के बारे में कि प्रवियेश मसी ने हमें क्या से सोतंत्र किया है किस कारण से सोतंत्र किया है नीचर डिसलेशन के में लिंक दिया हुआ है मिरे मसीवाय मेंनों उस लिंक को टाच किजिए और उस लेफसाइट पर जाईए और वहां पर सोतंत्र के विसे में उप